नमस्कार, Chanakya IAS academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। संपादकीय से संबंधित इस वीडियो की शुरुआत करते हैं इस प्रश्न के साथ। प्रश्न है कि विगत कुछ वर्षों की विभिन्न घटनाओं के आधार पर भारतीय संघीय ढांचे के व्यावहारिक स्वरूप पर प्रकाश डालें। और यह जो प्रश्न आपसे पूछा गया है यह संबंधित है आज के संपादकीय से। आज तीन संपादकीय का चयन किया गया है और ये तीनों के तीनों संपादकीय gs paper सेकंड के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। पहला संपादकीय जिसका शीर्षक है ऑन ए लार्जर स्टेज, इस संपादकीय को लिया गया है Indian Express से और यह gs paper सेकंड में शामिल विषय संसद और राज्य विधायिका संरचना, कार्य, कार्य संचालन, शक्तियां एवं विशेषाधिकार और इनसे उत्पन्न होने वाले विषय के दृष्टिकोण से अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। दूसरा संपादकीय जिसका शीर्षक है the growing federal discord, इसे लिया गया है हिंदुस्तान टाइम्स से और यह संपादकीय gs paper सेकंड में शामिल विषय संघीय ढांचे से संबंधित विषय एवं चुनौतियां के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। वहीं तीसरा संपादकीय जिसका शीर्षक है respect Mizo other diverse sensitivity, यह संपादकीय भी gs paper सेकंड में शामिल विषय संघीय ढांचे से संबंधित विषय एवं चुनौतियां के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। तीनों संपादकीय पर विस्तार पूर्वक चर्चा करने से पूर्व यह देखते हैं कि कल जो प्रश्न पूछा गया था उसका सही जवाब क्या है। प्रश्न है कि portraits of power half a century of being at ringside नामक पुस्तक निम्न में से किसके द्वारा लिखी गई है? चार ऑप्शन है। Option A Manmohan Singh, B N K Singh, C Karan Singh, D Shashi Tharoor. इसका सही जवाब है option B N K Singh. N K Singh ने हाल ही में इस पुस्तक का अनावरण किया है। अब हम बढ़ते हैं अपने पहले संपादकीय की ओर जिसका शीर्षक है ऑन ए लार्ज स्टेज और इस संपादकीय का आधार है पंजाब सरकार का नया कृषि विधेयक जिसे हाल ही में पंजाब विधानसभा के द्वारा पारित किया गया है। और अगर इस कृषि विधेयक के प्रावधानों पर गौर करें तो हम यह स्पष्ट रूप से देख सकते हैं कि पंजाब सरकार का यह जो नया कृषि विधेयक है उसके द्वारा हाल ही में संसद के द्वारा पारित जो तीन कृषि कानून है उसका विरोध किया जा रहा है। अब जरा हम यह गौर करते हैं कि जिस नए कृषि विधेयक को पंजाब के सरकार के द्वारा सामने लाया गया है तो उसके वैसे कौन कौन से प्रावधान हैं जो केंद्र सरकार के द्वारा बनाए गए तीन कृषक कानून के विपरीत हैं। पहला देखिए क्या है कि गेहूं और चावल, तो इन दोनों फसलों का जो एमएसपी है, अगर इस एमएसपी से कम बिक्री के लिए किसी भी किसान को मजबूर किया जाता है किसी शख्स के द्वारा, तो उस शख्स के लिए 3 साल के सजा का प्रावधान है।
वहीं दूसरी बात देखिए कि एपीएमसी मंडी मतलब एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केट कमेटी की जो मंडी है, उस मंडी से बाहर अगर फसलों की खरीद और बिक्री की जाती है तो इस प्रकार के फसलों की खरीद और बिक्री पर भी शुल्क लगेगा। इसके अलावा अगर डिजिटल खरीद बिक्री होती है तो डिजिटल खरीद बिक्री पर भी शुल्क लगाने के प्रावधान है। जबकि हमें यह पता है कि केंद्र सरकार के द्वारा जो 3 नए कृषि कानून बनाए गए हैं उसमें से एक कानून के अंतर्गत यह प्रावधान है कि किसान एपीएमसी मंडी के बाहर भी फसलों को बेच सकता है और इस प्रकार के जो फसलों की खरीद और बिक्री होगी उस पर किसी प्रकार का कोई शुल्क नहीं लगेगा। वहीं आगे देखिए कि फसल के खरीद और बिक्री संबंधी अगर कोई विवाद होता है तो विवाद की इस स्थिति में एसडीएम के पास नहीं जाना है, बल्कि कहां जाना है? दीवानी अदालत। तो मतलब यहां पर यह है कि पंजाब सरकार के नए कृषि विधेयक में केंद्र सरकार के प्रावधान जो है कृषि कानून में, जिसमें कि एसडीएम के पास जाने की व्यवस्था है विवाद के समय में, तो इसमें किसान की पहुंच कहां तक निश्चित की गई है? दीवानी अदालत तक। तो मतलब यहां पर यह है कि हमने 3 प्रमुख प्रावधानों के आधार पर यह देखा कि पंजाब सरकार का जो नया कृषि विधेयक है वह केंद्र सरकार के द्वारा निर्मित कृषि कानून के एकदम से विपरीत है। और पंजाब विधानसभा के द्वारा पारित इस कृषि विधेयक का आखिर उद्देश्य क्या है? तो पंजाब सरकार के अनुसार इस कृषि विधेयक का उद्देश्य है छोटे किसानों की रक्षा करना शोषण के विरुद्ध। तो किनके शोषण के विरुद्ध? निजी अनाज कारोबारियों और बड़ी कंपनियों के शोषण के विरुद्ध छोटे किसानों की रक्षा करना है। और अगर 2015-16 के जनगणना आंकड़ों पर हम गौर करें तो पंजाब राज्य में 86.2% जो किसान है वो छोटे और सीमांत श्रेणी के किसान है, जिनके पास 2 एकड़ से कम की जमीन है। अब अगर हम समीक्षा करें पंजाब सरकार के नए कृषि विधेयक का, तो देखिए सबसे पहली बात तो ये कि पंजाब सरकार क्या कर रही है कि जो छोटे और सीमांत किसान है उनकी रक्षा के लिए ही यह कृषि विधेयक लाया गया है। तो सबसे बड़ी बात यहां पर यह है कि अगर कृषि मंडी की हम बात करें तो कृषि मंडी में ये जो छोटे और सीमांत किसान है तो इनकी एक बड़ी संख्या की पहुंच उन मंडियों तक नहीं होती है। उसका कारण क्या है? उसका सबसे बड़ा कारण यह है कि कभी कभार ही इनके पास अधिशेष उपज होता है। तो जब अधिशेष उपज की स्थिति का सामना ये करते ही नहीं है, मतलब ये कि इनके पास जब अधिशेष उपज होती ही नहीं है तो फिर ये बिक्री के लिए मंडी क्यों जाएंगे। वहीं दूसरी बात यहां पर क्या है कि वास्तविक स्थिति यह है कि पंजाब में बड़ी जोत वाले किसान ही मंडियों में अनाजों की खरीद बिक्री करते हैं और लेन देन करते हैं। तो मतलब यहां पर यह है कि यह स्थिति विरोधाभास उत्पन्न करती है पंजाब सरकार के नए कृषि विधेयक में जो प्रावधान दिए गए हैं उसमें। अब आगे देखिए कि यह बात कही जा रही है कि अगर एमएसपी से कम बेचने के लिए किसी किसान को अगर कोई शख्स मजबूर करता है तो उसे 3 साल जेल दिया जाएगा, मतलब यह प्रावधान उसमें शामिल है। अब हमें यह पता है कि केंद्र सरकार प्रतिवर्ष 20 से ज्यादा मतलब 22 फसलों से संबंधित एमएसपी जारी करती है, मतलब मिनिमम सपोर्ट प्राइस, न्यूनतम समर्थन मूल्य। लेकिन यहां पर देखिए क्या गौर करने वाली बात है। गौर करने वाली बात यहां पर यह है कि मक्का और कपास, ये जो दो फसल हैं, इनकी पंजाब के ही बाजारों में जो बिक्री होती है वो एमएसपी से कम होती है। अब उदाहरण देखिए कैसे, मक्का का एमएसपी कितना, 1850 रुपए प्रति क्विंटल, और पंजाब के बाजार में इसका मूल्य कितना है, 800 से 1200 रुपए प्रति क्विंटल। वहीं कपास की स्थिति देखें, कपास का एमएसपी कितना, तो 5725 रुपए प्रति क्विंटल। बाजार मूल्य कितना है पंजाब के बाजार में, तो 5100 से 5200 रुपए प्रति क्विंटल। तो फिर यहां जो दूसरा प्रावधान उनका है कि एमएसपी से कम बेचने पर यह नहीं किया जाएगा, तो पहले जो चली आ रही चीजें थी उसी में पंजाब सरकार ने कोई महत्वपूर्ण बदलाव नहीं किए थे। वहीं आगे देखिए कि मंडी से बाहर अगर खरीद बिक्री की जाती है तो उस पर शुल्क लगाने का प्रावधान रखा गया है। अब ऐसा क्यों? उसका कारण यहां पर यह है कि प्रतिवर्ष इस प्रकार की बिक्री से पंजाब सरकार को 5000 करोड़ रुपए का राजस्व प्राप्त होता है। और सबसे बड़ी बात यहां पर यह है कि अगर एपीएमसी मंडी में और एपीएमसी मंडी से बाहर अगर किसान बिक्री करते हैं और उनको अगर शुल्क देना पड़ता है तो फिर किसानों के समक्ष क्या है कि बाजार विकल्प क्या हो जा रहे हैं, काफी सीमित हो जा रहे हैं। और अगर उनके समक्ष बाजार विकल्प ही सीमित होंगे तो फिर क्या होगा कि कभी भी उनके समक्ष मांग और पूर्ति की स्थिति उत्पन्न होगी ही नहीं, और उन्हें हमेशा जो अनाज व्यापारी है उन अनाज व्यापारियों की इच्छा पर ही अपने फसल को बेचना पड़ेगा। अब अगला सबसे महत्वपूर्ण सवाल यह है कि पंजाब सरकार द्वारा निर्मित एवं पंजाब विधानसभा द्वारा पारित कृषि विधेयक के संदर्भ में क्या कोई संवैधानिक पक्ष है? तो बेशक संवैधानिक पक्ष है, क्योंकि जिस कृषि विधेयक को पंजाब विधानसभा ने पारित किया है इसके प्रावधान केंद्रीय कृषि कानून में संशोधन करने की बात करता है। तो इसका अर्थ है कि इस कृषि विधेयक को संवैधानिक परीक्षण से होकर गुजरना पड़ेगा। तो आखिर क्या है संवैधानिक परीक्षण? तो हमें यह पता है कि विधानसभा के द्वारा पारित सामान्य विधेयक पर राज्यपाल के हस्ताक्षर की अनिवार्यता होती है उस विधेयक को कानून बनने के लिए। तो अब यहां पर यह है कि इस साधारण विधेयक के संदर्भ में राज्यपाल को यह शक्ति है कि राज्यपाल इस विधेयक को दोबारा विधानसभा के समक्ष भेजे, फिर विधानसभा उस विधेयक को दोबारा पारित कर सकता है। दोबारा पारित इस प्रकार के विधेयक को राज्यपाल या तो अपनी सहमति दे देता है या राष्ट्रपति के विचारार्थ रख लेता है भारतीय संविधान के अनुच्छेद 200 के अंतर्गत। अब जरा गौर कीजिए कि कृषि राज्य सूची का विषय है, परंतु खाद्य उपज नियंत्रण एवं वितरण यह समवर्ती सूची का विषय है। और हमें यह पता है कि अनुच्छेद 254 के अंतर्गत केंद्र और राज्य दोनों समवर्ती सूची के किसी विषय पर कानून बना सकते हैं, परंतु यहां यह भी आवश्यक है कि राज्य समवर्ती सूची के किसी भी विषय पर जब कोई कानून बनाता है तो इस प्रकार के बनाए गए कानून केंद्र के द्वारा बनाए गए कानून का उल्लंघन ना करती हो, और अगर उल्लंघन करती है तो राज्य के द्वारा बनाया गया ऐसा कानून शून्य घोषित किया जाता है। और हमें यह पता है कि अनुच्छेद 201 के अंतर्गत राष्ट्रपति के विचारार्थ राज्य विधानमंडल द्वारा पारित जो विधेयक होते हैं उस पर राष्ट्रपति अपनी अनुमति देता है। तो मतलब यहां पर यह है कि इस कृषि बिल को राष्ट्रपति के विचारार्थ रखा जा सकता है और फिर इस कृषि बिल को राष्ट्रपति के मंजूरी की आवश्यकता पड़ेगी अनुच्छेद 201 के अंतर्गत। अब ऐसा नहीं है कि राष्ट्रपति ने राज्य विधानमंडल के द्वारा पारित किसी कानून पर अपनी सहमति नहीं दी है। राज्यों द्वारा केंद्रीय कानून के संशोधन के लिए जो पिछली कोशिशें की गई है उस पर राष्ट्रपति ने अपनी मंजूरी दी है। जैसे गुजरात और राजस्थान के विधानसभा ने श्रम कानूनों में बदलाव किया था और यह जो श्रम कानूनों में बदलाव हुआ था उस पर राष्ट्रपति ने अपनी मंजूरी दी थी, अपनी अनुशंसा दी थी। लेकिन यहां यह आवश्यक है कि यह जो श्रम कानूनों में राज्य विधानसभा, चाहे वो गुजरात विधानसभा हो चाहे वो राजस्थान विधानसभा हो, के द्वारा जो संशोधन किए गए थे वह संशोधन केंद्र द्वारा जारी किया गया जो श्रम मॉडल अधिनियम था उस पर वह आधारित था। तो देखिए, कृषि कानून चाहे वह केंद्र सरकार के द्वारा बनाया गया हो चाहे वह राज्य सरकार के द्वारा निर्मित हो, इन दोनों का उद्देश्य कृषकों की आय में वृद्धि होनी चाहिए, ना कि राजनीतिक हित साधने का एक उपकरण। तो इस प्रकार हमने पहले संपादकीय में यह देखा कि केंद्र के द्वारा निर्मित कृषि कानूनों के विरोध में पंजाब सरकार के द्वारा बनाया गया कृषि कानून क्या है, उसके प्रमुख प्रावधान क्या है और उसके समक्ष कौन सी संवैधानिक चुनौतियां मौजूद हैं। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने दूसरे संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है the growing federal Discord. और इसका आधार क्या है? इसका आधार है वर्तमान केंद्र राज्य संबंध। देखिए, हमें यह पता है कि चाहे वो केंद्र की सरकार हो या राज्यों की सरकार हो, तो दोनों स्तरों की जो सरकारें हैं उनके शक्तियों का स्रोत क्या है? भारतीय संविधान। और भारतीय संविधान की 7वीं अनुसूची में 3 सूची का जिक्र है, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। संघ सूची में शामिल जो विषय होते हैं उस पर कानून बनाने का अधिकार केवल और केवल केंद्र की सरकार के पास होता है। वहीं राज्य सूची में जो शामिल विषय होते हैं उस पर कानून बनाने का अधिकार राज्य की सरकारों को होता है। और समवर्ती सूची में दोनों केंद्र और राज्य दोनों स्तरों की सरकार उस पर कानून बना सकती है। बस यहां पर यह है कि राज्य सरकार के द्वारा जो बनाया गया कानून है उसका विरोध नहीं होना चाहिए केंद्र के द्वारा बनाए गए कानून से।
अब देखिए कि केंद्र और राज्य के मध्य यह जो संबंधों का निर्धारण किया गया है 7वीं अनुसूची के द्वारा, तो यह इसका संवैधानिक पक्ष है, जबकि इससे भिन्न राजनीतिक प्रभुत्व के द्वारा भी केंद्र और राज्य के मध्य संबंधों का नियंत्रण किया जाता है। उदाहरण देखिए कैसे, आजादी के बाद के प्रारंभिक जो 4 दशक थे उसमें अगर हम केंद्र और राज्य के मध्य संबंधों की बात करें तो केंद्र काफी मजबूत था और राज्य की सरकारें कमजोर थी, और इसका कारण यह था कि दोनों स्तरों पर कांग्रेस पार्टी की सरकार थी। तो मतलब यह कि जो केंद्र में कांग्रेस चाहती थी वही राज्य की सरकारें भी करती थी। उसके बाद 1989 से 2014, मतलब 1989 से 2014, इस अवधि में हमने क्या देखा, दो महत्वपूर्ण परिवर्तन। वह क्या कि गठबंधन सरकार इस अवधि में मौजूद थी और वहीं क्षेत्रीय राजनीतिक दलों का उदय हुआ। तो गठबंधन सरकार और मजबूत क्षेत्रीय दल के कारण क्या स्थिति रही केंद्र और राज्य के मध्य संबंधों की, तो यहां पर केंद्र कमजोर होता चला गया, जबकि राज्य की स्थिति क्या रही, मजबूत रही। 2014 के बाद परिवर्तन दिखा। वह क्या दिखा कि केंद्र अब मजबूत रहा जबकि राज्य कमजोर रहा। क्यों? इसलिए क्योंकि केंद्र में जहां बीजेपी की सरकार बनी, वहीं ज्यादातर राज्यों में बीजेपी की सरकार मौजूद थी। परंतु 2014 के कुछ वर्षों के बाद समीकरण में बदलाव दिखा, और समीकरण में बदलाव इस आधार पर दिखा कि कई राज्यों में गैर भाजपा सरकार का गठन हुआ, जैसे पंजाब, राजस्थान, छत्तीसगढ़, झारखंड, केरला, वेस्ट बंगाल। तो अब क्या स्थिति देखी गई कि केंद्र वाली भाजपा की सरकार और राज्यों की गैर भाजपा सरकारों के बीच विभिन्न मुद्दों और कानूनों पर मतभेद की स्थिति बनने लगी। जैसे 15वें वित्त आयोग के टर्म ऑफ रेफरेंस पर दक्षिण भारत, खासकर तमिलनाडु की सरकार के द्वारा और तमिलनाडु की राजनीतिक पार्टियों के द्वारा केंद्र सरकार का विरोध किया गया। आखिर इसके विरोध करने का कारण क्या है? इसके विरोध करने का कारण यह है कि केंद्र सरकार के द्वारा राज्यों को जो राजस्व का वितरण किया जाता है, तो 15वें वित्त आयोग के टर्म ऑफ रेफरेंस में यह बात कही गई कि केंद्र के द्वारा राज्यों को राजस्व वितरण के लिए जो जनसंख्या का आधार लिया जाता है, तो उसमें अब 2011 की जनगणना को शामिल किया जाएगा। तो इसका मतलब यहां पर यह है कि पहले की तुलना में जो दक्षिण के राज्य हैं उनको राजस्व का वितरण कम होगा, और इस यही कारण है कि दक्षिण के राज्यों के द्वारा विरोध किया गया, खासकर तमिलनाडु की राजनीतिक दलों का केंद्र सरकार का 15वें वित्त आयोग के टर्म ऑफ रेफरेंस पर। वहीं जीएसटी क्षतिपूर्ति को लेकर केंद्र और राज्य के बीच विवाद उत्पन्न हुआ था। हालांकि केंद्र ने अपने तरीके से इस विवाद को सुलझाने का प्रयास किया है, लेकिन कमोबेश यह विवाद अभी भी बना हुआ है।
वहीं नागरिकता संशोधन अधिनियम के विरुद्ध कई राज्य सरकारों ने, खासकर गैर भाजपाई राज्य सरकारों के द्वारा जैसे पंजाब और केरल में वहां की विधानसभा के द्वारा संकल्प पारित किया गया। वहीं गैर भाजपा शासित राज्यों में राज्यपाल की भूमिका पर प्रश्न खड़े हो रहे हैं और पंजाब सरकार के द्वारा हाल ही में पेश किया गया कृषि संबंधी विधेयक, तो विधानसभा के द्वारा पारित यह जो विधेयक है यह भी केंद्र और राज्य के बीच में जो तीखे संबंध हो रहे हैं उस पर प्रकाश डालता है। तो केंद्र और राज्य के बीच में यह जो नया संबंध दिख रहा है यह संघात्मक व्यवस्था के दृष्टिकोण से उचित नहीं है। अब यह सही है कि अलग अलग राजनीतिक विचारधारा को मानने वाली अलग अलग राजनीतिक पार्टियों की जो सरकार होती है तो जो नीति बनती है उस पर उसका असर होता है, और अगर विरोधाभास भी उत्पन्न हो तो लोकतंत्र के दृष्टिकोण से इस प्रकार के विरोधाभास लोकतंत्र के अभिलक्षण में गिने जाते हैं। परंतु संकीर्ण राजनीतिक हित के आधार पर केंद्र के द्वारा राज्यों का और राज्य की सरकारों का केंद्र का विरोध करना पूरे तरीके से असंवैधानिक है। तो वर्तमान समय में आवश्यकता किस बात की है? आवश्यकता इस बात की है कि केंद्र की भाजपा सरकार राजनीतिक दृष्टिकोण के मामले में विभिन्न गैर भाजपाई दलों की सलाह को सुने और वहीं गैर भाजपाई वाली राज्य की सरकारें संवैधानिक मानकों और चुनाव परिणामों को सम्मान दें। तो इस प्रकार हमने केंद्र राज्य के मध्य वर्तमान संबंधों की प्रकृति पर चर्चा की है। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने तीसरे संपादकीय की ओर। हमारा जो तीसरा संपादकीय है उसका शीर्षक है respect Mizo other diverse sensitivity. देखिए इसका आधार क्या है? इसका आधार है मिजोरम असम सीमा पर हिंसक झड़प। तो अब इस मैप पे गौर कर लीजिए, यहां ये असम और असम के दक्षिण में यहां पर यह मिजोरम राज्य स्थित है। तो इस हिंसक झड़प का आखिर कारण क्या है? कारण है मिजोरम और असम के मध्य सीमा विवाद। मिजोरम दक्षिणी असम के साथ 123 किलोमीटर की सीमा को साझा करता है और मिजोरम का ऐसा दावा है कि असम राज्य के द्वारा मिजोरम के 509 वर्ग मील हिस्से पर कब्जा कर लिया गया है। और सीमा संबंधी इसी दावे का परिणाम है मिजोरम और असम की सीमा पर होने वाली हिंसक झड़प या हिंसक घटनाएं। मिजोरम और असम के मध्य यह जो सीमा विवाद वर्तमान में दिख रहा है तो यह औपनिवेशिक काल से मौजूद है। स्वतंत्रता के बाद असम को विभाजित कर मिजोरम, नागालैंड जैसे नए राज्यों का गठन हुआ। 1972 में मिजोरम को केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया था और 1987 ईस्वी में मिजोरम को राज्य का दर्जा दिया गया। अब यह महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि मिजोरम असम का लुसाई हिल्स जिला था।
अब हमें यह पता है कि राज्यों के मध्य जो सीमा निर्धारण किया जाता है, तो इस सीमा निर्धारण में जनजातीय क्षेत्र और जनजातीय पहचान को आधार नहीं बनाया जाता है। और यही कारण है कि यह जो सीमा निर्धारण में जनजातीय क्षेत्र और जनजातीय पहचान को आधार नहीं बनाया जाता है, तो इसके कारण विभिन्न जनजातियों के बीच संघर्ष की स्थिति दिखती है और यही संघर्ष राजनीतिक विवाद और सीमा विवाद का कारण बनता है। आवश्यकता अब इस बात की है कि केंद्र सरकार मिजोरम और असम सरकार के समक्ष राजनीतिक समाधान को प्रस्तुत करे। वहीं अंतरराज्य परिषद के द्वारा नियमित रूप से दोनों राज्यों के बीच जो विवाद है उस विवाद की जांच की जाए और उस विवाद को सुलझाने का प्रयास भी किया जाए, क्योंकि जब इस तरह के प्रयास होंगे तो इन क्षेत्रों में यह जो नृजातीय संघर्ष दिखने को मिलता है उसमें कमी आएगी और धीरे धीरे समय के साथ वह समाप्त होगा। और जब इस प्रकार के विवादित क्षेत्र में शांति प्रयास किए जाएंगे तो फिर वहां पर विकास के कार्यों में तेजी आएगी और लोगों का अनावश्यक पलायन भी रुकेगा। तो इस प्रकार हमने अपने इस तीसरे संपादकीय के द्वारा यह जाना कि मिजोरम असम की सीमा पर हुए हालिया संघर्ष का आखिर वास्तविक कारण क्या है। यह रहा आज का प्रश्न। प्रश्न है कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद 111 निम्न में से किससे संबंधित है? चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए विधेयक पर राष्ट्रपति के अनुमोदन शक्ति, ऑप्शन बी विधेयक पर राज्यपाल के अनुमोदन शक्ति, ऑप्शन सी विधेयक को संसद के द्वारा पारित करने की शक्ति, ऑप्शन डी विधेयक को विधानमंडल के द्वारा पारित करने की शक्ति। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.